Hello my lovely students, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो सबसे पहले तो आप सभी को श्री कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आजकल हम लोग पढ़ रहे हैं कैसे कंपनी यहाँ व्यापार करने आती है और अपना साम्राज्य स्थापित कर लेती है। तो लास्ट वीडियो में आपने पढ़ा प्लासी का युद्ध होता है और युद्ध में कंपनी की विजय होती है और अपने आप को बंगाल का नवाब घोषित कर लेती है और जितने भी रेवेन्यू राइट्स होते हैं वो उसको प्राप्त हो जाते हैं। तो कंपनी ऑफिशियल बिकम नवाब, जो कंपनी अफसर होते हैं वो क्या बन जाते हैं? नवाब। What did it mean to be nawab? नवाब का मतलब क्या था? It means of course that the company acquired more power and authority. वास्तव में इसका मतलब तो यही था कि कंपनी के पास अब अधिक पावर, अधिक ताकत और अधिक अधिकार थे। But it also meant something else, लेकिन इसका कुछ और भी मतलब था। Each company servant began to have vision. प्रत्येक जो कंपनी का कर्मचारी था, नौकर था, वो अपने आप को देखने लगा of living like a nawab, नवाब की तरह जीने का ख्वाब देखने लगा कंपनी का प्रत्येक कर्मचारी। After the battle of Plassey the actual Nawab of Bengal were forced. Battle के सॉरी प्लासी के बैटल के बाद जो वास्तविक नवाब थे, असली नवाब थे बंगाल के, तो उनको बाध्य किया जाने लगा, were forced to give land, जमीन देने के लिए, and vast sums of money, और अपने पैसे का एक बहुत सारा हिस्सा as personal gift to company official. व्यक्तिगत जो उपहार हैं, निजी तोहफे हैं, उनके तौर पे कंपनी के जो अधिकारी थे, अफसर थे, उनको जमीन देने के लिए और पैसा देने के लिए मजबूर किया जाने लगा। Robert Clive himself amassed a fortune in India. Robert Clive खुद को ही भारत में उसने बहुत सारा जो दौलत था, अमेज्ड अ फॉर्चून, ठीक है, भारत में बहुत सारी दौलत जमा कर ली। He had come to Madras, जिसको हम वर्तमान समय में चेन्नई के नाम से जानते हैं, फ्रॉम इंग्लैंड इन 1743। वो मद्रास आया था इंग्लैंड से 1743 में। एट the age of 18, उस समय उसकी उम्र 18 वर्ष की हुआ करती थी।
When in 1767 he left India, जब 1743 में तो आया था और 1767 में जब यहाँ से जा रहा था, his Indian fortune was worth, तो उस समय उसके पास कितनी दौलत थी, इतनी संपत्ति थी जब वो भारत से जा रहा था। Interestingly, when he was appointed governor of Bengal in 1764, दिलचस्प बात तो यह है जब उसको गवर्नर नियुक्त किया गया 1764 में, he was asked to remove corruption in company. तो उसने कहा कि जो कंपनी में करप्शन है, भ्रष्टाचार है, उसको ख़त्म किया जाए। इसी कार्य के लिए उसको बिठाया गया था। Administration but was himself cross examined in 1772 by the British Parliament which was suspicious of his vast wealth. उसको वहाँ भ्रष्टाचार खत्म करने के लिए सौंपा गया था, कंपनी ने उसको इसीलिए भेजा था। लेकिन 1772 में ब्रिटिश संसद ने उसे खुद दोषी पाया, सस्पिशियस, संदेहास्पद पाया कि उसके पास जो विशेष विशाल दौलत जमा की है वो उसने भ्रष्टाचार करके कमाई है, इसलिए उसको सफाई देनी पड़ी। आल्दो ही वॉज एक्विटेड, यद्यपि उसको छोड़ दिया गया, एक्विटेड बरी कर दिया गया, ही कमिटेड सुसाइड इन 1774, लेकिन फिर भी उसने 1774 में आत्महत्या कर ली, सुसाइड कर लिया। However not all company officer succeeded in making money like Clive. यद्यपि जो दूसरे अधिकारी थे वो क्लाइव की तरह दौलत इकट्ठा नहीं कर पाए। Not making money like Clive. Many died an early death in India due to disease. बहुत सारे भारत में कम उम्र में ही मर गए बीमारियों के कारण, एंड वॉर, युद्ध के कारण। And it would not be right to regard all of them as corrupt and dishonest. ठीक है, तो इसके आधार पे हम उनको भ्रष्ट या बेईमान मानना सही नहीं है। ठीक है, कुछ तो बहुत कम समय मर गए बीमारी के कारण, युद्ध के कारण, तो उनको बेईमान मानना, भ्रष्ट मानना भी सही नहीं होगा। Many of them came from humble background. इनमें से जो बहुत सारे अफसर थे वो साधारण विनम्र परिवारों से आते थे। And their uttermost desire was to earn enough in India. और उनकी जो इच्छा हुआ करती थी कि भारत में वो बहुत अधिक ठीक ठाक पैसा कमा लें, and return to Britain and lead a comfortable life, और ब्रिटेन वापस चले जाएं और एक आरामदायक जीवन वहां जाके जिएं।
ये सभी की इच्छा होती थी जितने भी यहाँ अधिकारी आते थे कंपनी के। Those who managed to return with wealth, वे जो अपने आप को कैसे भी मैनेज कर लेते थे यहाँ से धन संपत्ति कमा के वापस जाने के लिए, led flashy lives and flaunted their riches, वहाँ जाके वो नवाबों का जीवन जीते थे, आलीशान जीवन जीते थे। दे वर कॉल्ड नवाब्स, उनको वहाँ नवाब कहा जाता था। An anglicised version of the Indian word Nawab, जो भारतीय शब्द था नवाब वो अंग्रेजी संस्करण बन गया। They were often seen as upstarts and social climbers in British society and were ridiculed और made fun of in plays and cartoons. और अक्सर जो अमीर होते थे, सोशल जो उनका स्टेटस होता था, तो जो बहुत जल्दी रिच हो जाते थे, तो ऐसे लोग उन्हें बहुत जल्दी seen as upstarts as social climbers, समाज जो ब्रिटिश समाज था उनको बहुत जल्दी अमीर बनने वाला, रातों रात अमीर बनने वाले दृष्टि से लोग देखते थे। तो फिर उनका मजाक बनाया जाता था, made fun of in plays and cartoons, cartoon में या नाटकों में उनका मजाक बनाया जाता था। कंपनी रूल एक्सपेंस, कंपनी का फैलता शासन। If we analyse the process of annexation of Indian state, अगर हम इस बात का विश्लेषण करें कि कैसे जो कंपनी है वो भारतीय राज्यों में विस्तार करती है, ठीक है, कब्जा करती है, by the East India Company from 1757 to 1857। तो अगर हम 1757 से 1857 के बीच ईस्ट इंडिया ने कंपनी ने जो भारतीय राज्य है उन पर कब्जे की प्रक्रिया की थी, अगर हम उसका विश्लेषण करेंगे तो हम पाएंगे सर्टेन कीज एक्सेप्ट इमर्ज, तो बहुत सारे कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, बातें हैं, वो सामने आती हैं। The company rarely launched a direct military attack, company ने कोई भी डायरेक्ट सीधे तौर पे हमला नहीं किया।
ऑन एन अननोन टेरिटरी, किसी अनजान इलाके में, किसी अनजान क्षेत्र पे सीधे सैनिकों से हमला नहीं किया। Instead it used a variety of political, economic and diplomatic method. बजाय इसके उसने बहुत सारे राजनीतिक, आर्थिक और कूटनीतिक तरीके अपनाए टू एक्सटेंड इट्स इन्फ्लुएंस, अपना प्रभाव बढ़ाने के लिए, before annexing an Indian kingdom, किसी भी भारतीय राज्य को हासिल करने से पहले, अधिग्रहण करने से पहले उसने बहुत सारे राजनीतिक, कूटनीतिक और आर्थिक नीतियां, तरीके अपनाए। After the battle of Buxar, Buxar के युद्ध के बाद, और बक्सर का युद्ध हुआ कब है? 1764 में। The company appointed resident in Indian states, company ने भारतीय राज्यों में रेजिडेंट्स नियुक्त कर दिए। They were political और commercial agents and their job was to serve and further the interest of the company. ये कंपनी के व्यावसायिक या राजनीतिक प्रतिनिधि हुआ करते थे और उनका काम था जो कंपनी है उसके हितों को ध्यान में रखते हुए उसकी रक्षा करना है और उसको आगे भी बढ़ाना है। भारतीय राज्यों में they try to decide who was to be the successor to the throne, और वो कोशिश करते रहते थे कि अगला राजा सिंहासन पे कौन बैठेगा, किसे बिठाया जाए। And who was be appointed administrative post, और किसको प्रशासनिक सेवाएं दी जाएं। Sometime the company force the state into a subsidiary alliance. कई बार कंपनी ने जो रियासत थी उनमें सहायक संधि लगा दी, सहायक संधि जबरदस्ती थोप दी उनके ऊपर। According to the term of this alliance, इस एलियंस के तहत Indian ruler were not allowed to have their independent armed force. इसके तहत जो भारतीय शासक हैं, ठीक है, उनके पास अपनी जो आत्मनिर्भर सेनाएं हैं उनको रखने का अधिकार नहीं रहता था। They were to be protected by the company, उनको सुरक्षा कौन देगा? उनको सुरक्षा कंपनी देगी, कंपनी की तरफ से उनको सुरक्षा मिलेगी। बट लेकिन had to pay for the subsidiary forces, तो जो सहायक सेना उनको दी गई है इसके लिए उन्हें पैसा चुकाना पड़ता था। That the company was suppose to maintain for the purpose of this protection, जो कंपनी उनको सहायक सेना उपलब्ध कराती थी उसके लिए राजा को पैसा चुकाना पड़ता था। अपनी सेना तो रखने से मना कर दिया कि आप अपनी स्वतंत्र खुद की आर्मी नहीं रख सकते हैं, आपको कंपनी आर्मी देगी। कंपनी ने आर्मी दी तो कहा इस आर्मी का खर्चा आपको देना पड़ेगा।
If the Indian ruler fail to make the payment, अगर भारतीय शासक पैसे नहीं दे पाते थे, then part of their territory was taken away as penalty. तो पेनाल्टी के तौर पे, जुर्माने के तौर पे उनका जो इलाका था वो कंपनी अपने कब्जे में ले लेती थी। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के तौर पे, when Richard Wellesley was governor, जिस समय रिचर्ड वेल्जली गवर्नर हुआ करता था, ठीक है, गवर्नर जनरल हुआ करता था 1798 टू 1805। रिचर्ड वेलिजली जब गवर्नर हुआ करता था, the Nawab of Awadh was forced to give over half of his territory. तो जो अवध के नवाब थे उनको बाध्य किया गया, मजबूर किया गया कि जो उनका आधा हिस्सा है, आधा इलाका है, वो कंपनी को दे दें। In 1801, as he failed to pay for the subsidiary forces, क्योंकि वो उनको जो कंपनी ने सहायक सेना दी थी उसका पैसा नहीं चुका पाए थे। Hyderabad was also forced to cede territories on similar grounds. Hyderabad से भी कई इलाके उससे छीन लिए गए थे। What power did the resident have? जो रेजिडेंट कंपनी नियुक्त करती थी तो उनके पास क्या पावर होती थी, क्या ताकतें होती थी उनके पास? This is what James Mill, ये कौन है? जेम्स मिल हैं, उन्होंने बताया है द फेमस इकोनॉमिस्ट, ये फेमस अर्थशास्त्री हुए हैं, एंड पॉलिटिकल फिलोसोफर, और राजनीतिक दार्शनिक हुए हैं, फ्रॉम स्कॉटलैंड। ठीक है, ये जेम्स मिल हैं, स्कॉटलैंड के इकोनॉमिस्ट, अर्थशास्त्री हुए हैं, राजनीतिक दार्शनिक हुए हैं। Wrote about the resident appointed by the governor. तो जो कंपनी के द्वारा अपन रेजिडेंट अपॉइंट किए जाते थे तो उनके बारे में लिखते हैं। ठीक है, तो जेम्स मिल ने कहा है कि जो कंपनी रेजिडेंट नियुक्त करती थी वो स्वतंत्र होता था अपने कार्य को करने के लिए, और जैसा वो कहता था, जैसा सोचता था, वैसा राजा को करना पड़ता था। अगर राजा उसके कुछ अलग करता था, जो रेजिडेंट था उसके अपोजिट करता था, तो फिर विरोध पैदा हो जाता था, टकराव हो जाता था। अकॉर्डिंग टू जे जो जेम्स मिल हैं, प्रसिद्ध अर्थशास्त्री हुए हैं जेम्स मिल, इन्होंने जो बताया है कि रेजिडेंट कौन होता था। ठीक है, तो आई होप आप समझ गए होंगे रेजिडेंट कौन होता था, रियासत का राजा होता था। ठीक है।